नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आइए आज बात करते हैं डेंगू बुखार के बारे में। दोस्तों, डेंगू एक वायरल डिजीज है, अर्थात यह एक वायरस से होने वाला रोग है जो एडीज एजिप्टाई नाम के एक विशेष मच्छर के काटने से फैलता है। संक्रामक मच्छर के काटे जाने के पाँच से छः दिनों बाद डेंगू रोग हो जाता है। यह दो रूपों में हो सकता है। पहला है classical_dengue_fever, जिसे break_bone_fever या हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है, और दूसरा है Dengue_hemorrhagic_fever DHF या डेंगू रक्तस्रावी बुखार, जो जीवन के लिए खतरनाक हो सकता है। दोस्तों, डेंगू बुखार बरसात के मौसम के बाद बहुत ही आम है। यह अत्यधिक संक्रामक भी है तथा मच्छर के काटने से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। यह ट्रॉपिकल तथा सब ट्रॉपिकल रीजन में व्यापक रूप से पाया जाता है। भारत में भी पिछले दो दशकों से यह एक बहुत ही आम बीमारी है। दोस्तों, डेंगू किसी भी व्यक्ति को प्रभावित कर सकता है, चाहे वह किसी भी उम्र का हो या किसी भी लिंग का हो। हालांकि जब Dengue_hemorrhagic_fever का प्रकोप होता है तो मौतें बच्चों में ज़्यादा आम होती हैं। तो आइए आगे जानते हैं डेंगू के लक्षण क्या-क्या हैं। दोस्तों, डेंगू के लक्षण वायरस के एक्सपोजर के तीन से चौदह दिनों बाद प्रकट होने लगते हैं। इसका एवरेज इंक्यूबेशन पीरियड चार से सात दिन होता है। डेंगू बुखार के लक्षण इस प्रकार हैं, जैसे कि सडन ऑनसेट फीवर अथवा अचानक बुखार होना, सिर दर्द विशेषकर आंखों के पीछे दर्द होना, मांसपेशियों और जोड़ों का दर्द, रैश अथवा दाने होना, चिल्स, सीवरिंग या कपकपी होना, फेशियल फ्लशिंग या चेहरे का लाल होना, भूख नहीं लगना, गले में खराश होना या दर्द होना, असामान्य खून बहना जैसे कि नाक, मसूड़ों से खून आना या पेशाब में खून आना। तो दोस्तों, आइए आगे जानते हैं डेंगू के कारणों के बारे में। डेंगू वायरस एक आरएनए वायरस है जिसके चार सीरोटाइप हैं, डेन वन, टू, थ्री और फोर। दोस्तों, इसका संक्रमण एक साइकिल या चक्र में होता है, अर्थात एक संक्रमित मनुष्य को जब मादा एडीज मच्छर काटती है तो वायरस उसके शरीर में प्रवेश कर जाता है तथा फिर जब यह मच्छर किसी अन्य व्यक्ति को काटती है तो वह व्यक्ति भी डेंगू वायरस से संक्रमित हो जाता है और यह चक्र चलता रहता है। अब आइए कुछ बातें हम डेंगू फैलाने वाले मच्छर अर्थात Adesaegypti मच्छर के बारे में भी जानते हैं। यह मच्छर ज़्यादातर शाम के समय या भोर में काटता है या घर के अंदर छाया वाले जगह पे या फिर बदलते मौसम में ज़्यादा काटते हैं।
लेकिन वे दिन के किसी भी समय और पूरे साल में कभी भी काट सकते हैं तथा डेंगू फैला सकते हैं। डेंगू फैलाने वाले मच्छर रुके हुए पानी की जगहों पर प्रजनन करना पसंद करते हैं, जैसे कि फूलदान, खुले हुए बैरल, बाल्टी, वाटर कूलर और बेकार टायर तथा डिब्बे। कुछ खतरनाक जगह जैसे कि हमेशा गीले रहने वाले फर्श और शौचालय टैंक भी हैं, क्योंकि वे हमारे निवास स्थानों पर मच्छरों के प्रजनन को बढ़ावा देते हैं। वैसे तो यह मच्छर दो से चार हफ्तों तक ही जीवित रहता है, लेकिन शुष्क अवस्था में इसके अंडे साल भर से ज़्यादा तक वायबल रह सकते हैं, जिससे कि डेंगू मच्छर सर्दी या शुष्क मौसम के बाद फिर से प्रकट हो सकता है। दोस्तों, मादा एडीज मच्छर आमतौर पर 400 मीटर तक उड़ सकती है, लेकिन मनुष्यों द्वारा इसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर भी गलती से ले जाया जा सकता है, जैसे कि कार की डिक्की में। तो ये था मच्छरों के बारे में। अब आगे बात करते हैं डेंगू के diagnosis के बारे में। डेंगू का प्रोबेबल diagnosis या संभावित निदान बुखार के साथ कुछ लक्षणों जैसे कि उल्टी और मितली होना, रैश अथवा दाने उभरना, शरीर में जनरलाइज्ड पेन होना या बदन टूटना। इसमें यह भी ध्यान रखा जाता है कि संदिग्ध व्यक्ति इंडेमिक एरिया या फिर हाई प्रिवेलेंस एरिया से भी आ रहा हो। इसके साथ साथ रक्त परीक्षण भी किए जाते हैं, जैसे कि माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन। खून में सबसे पहला बदलाव है डब्ल्यूबीसी का कम हो जाना, उसके बाद प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं और मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो जाता है। हिमेटोक्रिट का 20 परसेंट या इससे अधिक हो जाना हाइपोवोलीमिया का सूचक है, जो कि वास्कुलर परमिएबिलिटी और प्लाज्मा लीकेज की वजह से होता है। वायरस आइसोलेशन के लिए सबसे ज़्यादा सेल कल्चर का उपयोग किया जाता है, लेकिन आरटीपीसीआर इसके मुकाबले ज़्यादा सेंसिटिव है। डेंगू वायरस सिम्टम स्टार्ट होने के पाँच दिनों के अंदर खून में डिटेक्ट हो सकता है। एंटीजन एन एस वन की जांच Dengue fever के पहले हफ्ते में diagnosis के लिए उपयोगी होता है। दोस्तों, सेरोलॉजिकल जांच में मैक एलाइजा आईजीएम एंटीबॉडी का पता लगाने के लिए और आईजीजी एलाइजा आईजीजी एंटीबॉडी का पता लगाने के लिए किया जाता है। पीआरएनटी का उपयोग विशेष सेरोटाइप का पता लगाने के लिए किया जाता है। Rapid diagnostic test anti dengue IgG और आईजीएम का पता लगाने की विधि है और इसमें चारों सेरोटाइप का भी पता लग सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं डेंगू के इलाज की। सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि डेंगू का कोई विशेष इलाज नहीं है। उनका इलाज लक्षणों के आधार पर किया जाता है।
डेंगू के संदिग्ध संक्रमित व्यक्ति दर्द निवारक दवाइयों का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन जिस भी दवा में एस्पिरिन हो उससे बचना चाहिए। बुखार की स्थिति में पैरासीटामोल लिया जा सकता है। उन्हें भरपूर मात्रा में तरल, विशेषकर पानी लेना चाहिए और आराम करना चाहिए तथा जल्द से जल्द चिकित्सक से संपर्क भी करना चाहिए। अगर तीन से पाँच दिनों तक भी स्थिति में सुधार नहीं होता है तो आगे का चिकित्सीय सलाह लेना जरूरी हो जाता है, क्योंकि इसके बाद अस्पताल में भर्ती होने की जरूरत हो सकती है। डेंगू से पीड़ित व्यक्ति को डेंगू शॉक सिंड्रोम भी हो सकता है, जो कि एक गंभीर और जानलेवा रूप है। यह बीपी अथवा रक्तचाप में अचानक गंभीर गिरावट के साथ हो सकता है। डेंगू शॉक सिंड्रोम के लक्षण हैं ठंडी और चिपचिपी त्वचा, वीक अथवा कमजोर नाड़ी, सूखा हुआ मुंह, पेशाब के प्रवाह का कम होना, सांस तेजी से चलना। ऐसी स्थिति में तुरंत चिकित्सीय सहायता की जरूरत होती है और मरीज को तत्काल अस्पताल में ले जाना चाहिए। दोस्तों, डेंगू से बचाव के लिए डब्ल्यू एच ओ द्वारा एक टीका भी रिकमेंड किया गया है, जिसे सी वाई डी टी डी भी कहा जाता है और 9 महीने के बाद 6 महीनों के अंतराल पर इसे 3 डोजेज में दिया जाता है, लेकिन भारत में आमतौर पर यह नहीं दिया जा रहा है। दोस्तों, डेंगू से बचने का सबसे अच्छा उपाय है कि मच्छरों के काटने से बचा जाए। तो आइए जानते हैं इन उपायों के बारे में। इंसेक्ट रिपेलेंट अथवा कीट विकर्षक का उपयोग करें और मच्छरदानी का प्रयोग करें, खासकर जब आप डेंगू इंडेमिक क्षेत्रों में जा रहे हों। लंबी बाजू के कपड़े और पतलून पहने, विशेषकर जब आप घर से बाहर जा रहे हों। सप्ताह में कम से कम एक बार कूलर तथा अन्य कंटेनरों से पानी जरूर निकाल दें। ट्रांसमिशन या संचरण के मौसम में मच्छरों को नष्ट करने के लिए एरोसॉल का उपयोग किया जा सकता है। दिन में सोते समय भी मच्छरदानी का प्रयोग करें। एडीज मच्छर से पीड़ित क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए सबसे अच्छा उपाय है कि उन जगहों को साफ रखें जहां मच्छर अंडे देते हैं। मुख्य रूप से कृत्रिम कंटेनर्स जहां पानी जमा रहता है, जैसे कि प्लास्टिक के डब्बे, ड्रम, बाल्टी, टायर, नारियल के छिलके आदि जो वर्षा के पानी को जमा रखते हैं, उन्हें साफ रखें या फिर त्याग दें। पालतू जानवरों को पानी देने के कंटेनर और फूलदानों को खाली कर देना चाहिए और सप्ताह में कम से कम एक बार स्क्रब करके सुखाना चाहिए। इससे मच्छरों के अंडे, लार्वा खत्म हो जाएंगे और इन इलाकों में मौजूद मच्छरों की संख्या में कमी आएगी। खिड़कियों और दरवाजों पर जाली लगाकर अथवा स्क्रीनिंग करके मच्छरों के काटने के खतरे को कम किया जा सकता है। डेंगू बीमारी के पहले सप्ताह में मच्छर के काटने से बचाव के लिए मरीज को बेड नेट अथवा खिड़की दरवाजों पर स्क्रीनिंग वाली जगहों पर रखा जाना चाहिए। इससे अन्य व्यक्ति में डेंगू के प्रसार को रोका जा सकता है।
पानी के बर्तनों को ढककर रखें ताकि मच्छर अंडे देने के लिए अंदर ना आ सके। खेती के तालाबों, पानी की टंकियों या बड़े कंटेनरों में जैविक नियंत्रक जैसे कि गंबूसिया या गप्पी मछलियाँ और जैविक लर्विसाइड्स डाले जा सकते हैं। टेम्फोस जैसे केमिकल लर्विसाइड्स पीने योग्य पानी में आसानी से उपयोग किया जा सकता है। नालियों में कीटनाशक का छिड़काव या गलियों में फॉगिंग भी प्रभावी हो सकता है। तो दोस्तों, ये था Dengue fever के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी। उम्मीद है आपके काम आएगी। अधिक से अधिक वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तथा दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं एक नए विषय के साथ। धन्यवाद।